तो फ्रेंड्स, चलिए आज हम सीखते हैं गाजर को स्टोर करना। मटर तो हम स्टोर करते हैं फ्रेंड्स, आज हम गाजर को स्टोर करना सीखेंगे। तो सबसे पहले आपको गाजर लेना, अच्छे से धो के ऐसे चॉप कर लेना या जैसे भी पीसेस आपको चाहिए अपने अकॉर्डिंग चॉप कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे पानी गर्म करने के लिए रख देना है। जैसे ही पानी में उबाल आए उसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चीनी और उसके बाद गाजर ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स होने के बाद आपको एक बड़ा सा उबाल लाना है इसमें। जैसे ही बड़ा उबाल आ जाए वैसे ही आपको आइस चिल्ड वाटर में इसे ऐड करना है। तो देख सकते हैं आप इस यहाँ पे बड़ा सा उबाल आ गया है। अब यहाँ पे हमने लिया है आइस चिल्ड वाटर। अब इसमें गाजर को निकाल के इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे आइस चिल्ड वाटर में। देखिए ऐसे ही आपको सारे गाजर निकाल के आइस चिल्ड वाटर में रख देना है और इसे एक से दो मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है आपको। एक से दो मिनट के बाद आपको कोई भी साफ़ सुथरा क्लॉथ लेना है, उस पर आपको ये गाजर निकाल के अच्छे से फैला देना है फ़ैन के नीचे। धूप में नहीं फैलाना है आपको, इसे फ़ैन के नीचे ही फैलाना है। इसे फैला के अच्छे से फ़ैन के नीचे आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। आधे घंटे के बाद ये अच्छे से इसका जो भी एक्स्ट्रा मॉइस्चर है या पानी है इसमें वो सूख जाएगा। उसके बाद आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से हमने यहाँ पे फैला दिया और आधे घंटे के बाद ये अच्छे से देखिए ऐसे हो जाएँगे। इसके एक्स्ट्रा मॉइस्चर जो है या पानी है निकल गए हैं। अब हम इसे स्टोर करेंगे। तो स्टोर करने के लिए आपको इसे एक जिपलॉक बैग लगेगा या कोई भी क्लीन पॉलीथीन भी ले सकते हैं आप। तो देखिए यहाँ पे मार्केट में ऐसे जिपलॉक बैग आते हैं या ऐसे पाउचेस भी आते हैं, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप ले सकते हैं। देखिए अब हम इसे पाउचेस में इसे फिल कर लेंगे। आप इसे किसी भी रेसिपी में कभी भी यूज कर सकते हैं, इसलिए हम स्टोर करके रखते हैं कि कभी भी गाजर ना होने के होने से ये हम यूज कर सकें। तो देखिए हमने सारे पाउचेस में इसे फिल कर लिए। अब आप इसे एक साल के लिए अपने फ्रीज़र में स्टोर कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो लाइक एंड।